हेलो बच्चों, मैं लेकर आई हूँ एक और नई कहानी, जिसका नाम है हाथी और चूहे। एक स्वच्छ मीठे पानी से भरी गहरी झील के किनारे एक सुंदर महल था। दिन बीतते गए। महल में रहने वाले लोग महल छोड़ छोड़कर जाने लगे और एक दिन वही बड़ा महल टूटकर गिर गया। वह एक खंडर बनकर रह गया। कुछ दिन पश्चात पास के जंगल में रहने वाले चूहों का समूह उस ध्वस्त महल के पास से गुजरा। उस जीर्ण शीर्ण महल को देखकर बहुत खुश हुए। आहा, ये जगह हमारे रहने के लिए कितनी बढ़िया है, चूहों के सरदार ने कहा। यहाँ हम शांति से रह सकते हैं। शीघ्र ही चूहों ने महल के कोने-कोने में अपने घर बना लिए और आराम से वहाँ रहने लगे। एक दिन हाथियों का झुंड उधर से गुजरा। उनके साथ एक बहुत बड़ा हाथियों का सरदार भी था। उन्हें झील के स्वच्छ पानी की सुगंध आई। वे उत्साहित होकर पानी की तरफ़ भागे। वे भर पेट पानी पीना चाहते थे, इसलिए वे बड़ी शीघ्रता से महल के खंडहर के बीच में से भागे। ऐसा करने से बहुत से चूहे उनके पैरों तले आकर कुचले गए, कुछ मर भी गए। चूहे आराम से अपने घरों में सो रहे थे। इस आफत के आने पर बचे हुए सब चूहे इकट्ठे हुए और उन्होंने अपने को इस विपत्ति से बचाने के लिए उपाय खोजने के लिए सभा बुलाई। कुछ चूहों ने अपने सरदार से कहा, ये बड़े जानवर अब बार बार इस झील का पानी पीने के लिए यहाँ आएँगे। जितनी बार वे यहाँ आएँगे, उतनी बार हम में से कितने ही उनके पैरों के नीचे दबकर मर जाएँगे और कितने कुचले भी जाएँगे। हम ये सब नहीं होने देना चाहते। चूहों के सरदार ने उनकी बात मान ली, पर इनसे लड़ा कैसे जाए? ये हमसे लड़ाई में कितने बलवान हैं। हम उनसे अच्छे व्यवहार और दया की प्रार्थना ही कर सकते हैं। ऐसा विचार करके सारे चूहे एक कतार में होकर हाथियों के सरदार से मिलने चल पड़े। हाथियों के सरदार ने ध्यान से उनकी बात सुनी। चूहों ने कहा, हम आराम से वर्षों से इस टूटे फूटे महल में रह रहे थे।
आपके हाथियों के झुंड ने झील पर जाने के लिए हमें रौंद डाला। आपने सैकड़ों चूहों को मार डाला। अगर यही सब चलता रहा तो एक भी चूहा ज़िंदा न बचेगा। आप हम पर कृपा कीजिए और अपने हाथियों को किसी दूसरे रास्ते से झील पर ले जाएँ। सरदार जी, क्या मालूम हम छोटे प्राणी भी किसी दिन आपके काम आ जाएँ? बड़े हाथी का दिल चूहों की बात सुनकर पिघल गया। उसने कहा, ठीक है, मेरे सारे हाथी दूसरे रास्ते से झील पर जाया करेंगे। हमें पता नहीं था कि आप चूहों ने इस महल में अपने रहने का घर बना रखा है। अब हम तुम लोगों को बिल्कुल तंग नहीं करेंगे। चूहे ये सब सुनकर बहुत खुश हुए और शांतिपूर्वक अपने घर चले गए। समय इसी प्रकार गुजरता रहा। एक दिन वहाँ के राजा ने हुक्म दिया कि सब हाथियों को जाल में बांधकर लाया जाए और उन्हें राजा का काम करने की शिक्षा दी जाए। राजा के आदमियों ने जंगल में जाकर सारे हाथियों के लिए जाल बिछा दिए। अब हाथी पानी पीने के लिए झील की तरफ़ चले। तब एक को छोड़कर सभी हाथी जाल में फंस गए। हाथी ज़ोर ज़ोर से चीखने, चिंघाड़ने लगे। वे अपने आप को मोटी रस्सियों से छुड़ाने की कोशिश करने लगे, पर कुछ लाभ न हुआ। वे पक्की रस्सियों से बंधे थे। तब हाथियों के सरदार को महल के खंडहरों में रहने वाले चूहों की याद आई। उसने बचे हुए हाथी से कहा, तुम जल्दी से चूहों के पास जाओ और उन्हें हमारी हालत बताओ। वे हमारी मदद कर सकते हैं। चूहों के सरदार से कहना कि मैंने तुम्हें भेजा है। हाथी जल्दी ही चूहों के पास पहुँचा और उनके सरदार को सब हाथियों की हालत का समाचार सुनाया। चूहों के सरदार ने सब चूहों को बुलवाया और हाथियों को बचाने का कार्य सौंपा। चूहे हर एक कोने से निकलकर हज़ारों की संख्या में इकट्ठे हो गए। बड़े चूहे, छोटे चूहे, मोटे चूहे, पतले चूहे, बूढ़े दादा, भूरी मूछों वाले चूहे और छोटे ताकतवर चूहे, सभी अपने नेता के साथ जल्दी जल्दी जाल में फंसे हाथियों के झुंड के पास जाने को तैयार हो गए। शीघ्र ही सब चूहे अपने छोटे और नुकीले दांतों से मोटी रस्सियों को कुतरने लगे।
जल्दी ही सारी रस्सियाँ टूटकर नीचे गिर गई और हाथी आज़ाद हो गए। उन्होंने अपने छोटे मित्रों का धन्यवाद किया। फिर वे आराम से जंगल की ओर चले गए। हाथियों के सरदार ने अपने सभी हाथियों को बुलाकर कहा, देखो, हम कितने बड़े और ताकतवर जानवर हैं। फिर भी हमें छोटे और विनम्र चूहों ने बचाया। उनकी एक बार सहायता करने से हमारा जीवन बच गया, अन्यथा हम सभी पकड़े जाते। तो बच्चों, आप भी कभी ये ना सोचिए कि कौन बड़ा है, कौन छोटा है, कौन कितना ताकतवर है और कौन नहीं। ध्यान रखे, चाहे कोई भी हो, निसंदेह, निस्वार्थ, आप केवल उनकी सहायता कीजिए। इसी के साथ हमारी कहानी खत्म होती है। Bye bye.